बोनी कपूर की फिल्म मैदान रिलीज होने वाली है। अजय देवगन स्टारर इस फिल्म को बोनी कपूर प्रोड्यूस कर रहे हैं, जिसका वह जोर शोर से प्रमोशन कर रहे हैं और खूब इंटरव्यूज दे रहे हैं। अब बोनी से हाल ही में श्रीदेवी की बायोपिक को लेकर सवाल पूछा गया। दरअसल फैंस काफ़ी समय से डिमांड कर रहे हैं कि श्रीदेवी की बायोपिक बने, तो जब बोनी कपूर से पूछा गया तो उन्होंने ऐसा कुछ कहा जिसे सुनकर फैंस दुखी होंगे। बोनी ने कहा, श्रीदेवी काफ़ी प्राइवेट इंसान थी और उनकी लाइफ को प्राइवेट रखना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि शायद ही फिल्म की बायोपिक बनेगी और जब तक मैं जिंदा हूं मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। बता दें कि श्रीदेवी ने अपने करियर में कई बेहतरीन फिल्में दी हैं। वह लास्ट फिल्म माँ में नजर आई थी, जो साल 2017 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की कहानी और श्रीदेवी की परफॉर्मेंस को काफ़ी पसंद किया गया था। इस फिल्म के लिए श्रीदेवी को नेशनल अवार्ड मिला था। हालांकि अवार्ड लेने से पहले श्रीदेवी का निधन हो गया था। बोनी, जाह्नवी और खुशी ने श्रीदेवी की जगह ये अवार्ड लिया था, जिसके बाद श्रीदेवी फिल्म जीरो में कैमियो करती दिखी थी, जो साल 2018 में रिलीज हुई थी। श्रीदेवी का निधन 24 फरवरी 2018 को दुबई में हुआ। इनके निधन से फैंस को काफ़ी बड़ा झटका लगा था। बाद में श्रीदेवी का पार्थिव शरीर भारत लाया गया था और यहीं उनका अंतिम संस्कार किया गया था। जाह्नवी कपूर, खुशी और बोनी कपूर आज भी श्रीदेवी को काफ़ी मिस करते हैं। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV entertainment.